नमस्कार दोस्तों, Neerja's kitchen में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम बनाना सीखेंगे मुंबई स्टाइल की sandwich. तो इस sandwich में बहुत सारी चीज़ें जाती हैं, तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं हमें क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। तो हमने यहाँ पर हरे मटर लिए हैं और इनको अच्छे से वॉश करके उबलने के लिए रख दिया है। और जब ये उबल जाएंगे तो इनको हम एक छन्नी में ड्रेन कर लेंगे और पानी अलग कर लेंगे और मटर अलग रख लेंगे। यहाँ पर हम बना रहे हैं एक हरी चटनी। तो हरी चटनी के लिए हमने लिया है पुदीना, ढेर सारा पुदीना लिया है और इसमें हम डालेंगे हरा धनिया। हरा धनिया भी हमने बहुत सारा लिया है और इसमें हम डालेंगे अदरक, लहसुन और हरी मिर्च। ये हमने लहसुन लिया है, मिर्ची ली है। अदरक आपके टेस्ट के ऊपर है, अगर आपको डालना हो तो आप डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने भुने हुए चने लिए हैं। अगर आपको भुने हुए चने नहीं हैं आपके पास में तो भुनी हुई दाल भी मिलती है, तो आप उसको भी ले सकते हैं। या फिर भुने हुए जो चने आते हैं उनके छिलके निकाल लीजिए और उसको हम यूज़ कर सकते हैं। और अदरक ऑप्शनल है, यदि आपको डालना हो तो अदरक डाल सकते हैं और नहीं डालना हो तो इसको आप छोड़ भी सकते हैं। तो सारी चीज़ों को हम मिला लेंगे और मिर्च आपके टेस्ट के ऊपर है, आपको जितनी डालना हो। यहाँ पर हमने नमक लिया है थोड़ा सा, टेस्ट के हिसाब से आपको नमक लेना है अंदाज से। और थोड़ी सी हम यहाँ पर मीठी नीम की पत्ती भी इसमें डाल रहे हैं। तो सारी चीज़ें तैयार हो गई हैं, बस थोड़ा सा इसमें पानी मिक्स करना है और इसे अच्छे से ब्लेंड कर लेना है। मिक्सी में इसको पीस लेना है और हमारी हरी चटनी बनके तैयार हो गई है। तो ये चटनी हमारे sandwich बनाने के काम में आएगी। और ये थोड़ा सा तीखा ही रखें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि तीखी चटनी बहुत अच्छी लगती है। मेरे इसमें कम मिर्ची डाली है, आप चाहें तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। यहाँ पर हमने एक कढ़ाई को चढ़ाया है, थोड़ा सा तेल डाल के, और उसमें जीरा, राई, सौंफ, हरी मिर्ची और थोड़ा सा हमने लहसुन को क्रश करा है और उसको डाला है। यहाँ पर हम थोड़ी सी मीठी नीम भी डाल रहे हैं और इन सब चीज़ों को अच्छे से हमको मिक्स कर लेना है। जब सभी चीज़ें अच्छे से भुन जाएं, लहसुन गुलाबी हो जाएं, उसके बाद हम इसमें प्याज डाल देंगे। प्याज हमने बारीक बारीक काट के रखी है और थोड़ी प्याज हमने ज़्यादा सी ली है। अब इसे भूनना शुरू करेंगे। प्याज को भी हमें अच्छे से भून लेना है, बहुत ज़्यादा भी नहीं भूनना है कि एकदम इसको रेड कर लेना है, बस थोड़ी गुलाबी सी होती है हमारी प्याज और बस तैयार है हमारी प्याज। हमने इसमें जो मटर उबाल के रखे थे वो डाल देंगे और हमने यहाँ पर कुछ आलू उबाल के रखे हैं तो उनको भी हम इसमें डालेंगे। पर आलू डालने के पहले आप मटर हमारे बॉयल हैं तो ये सॉफ्ट हो चुके हैं, तो इनको हमें इस तरह से एक मैशर लेना है और उससे दबा के मटर को हल्का सा क्रश कर लेना है। बड़े बड़े सैगे मटर नहीं रखना है, हल्का सा उनको इस तरह से दबा के मैश कर लीजिए। अगर मैशर नहीं है तो आप झरिया से भी इनको दबा के या किसी कटोरी या गिलास से भी इनको दबा के आप मैश कर सकते हैं। बस हल्का सा क्रश करना है, बहुत ज़्यादा इनको पीसना नहीं है ताकि मटर के दो टुकड़े हो जाएं, बस इतना ही मैश करना है। अब ये भी भुंज गया है। अब इसमें हम मसाले डालेंगे। यहाँ पर हमने 2 चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर लिया है, थोड़ा सा अमचूर पाउडर डालेंगे, आधी चम्मच हमने रेगुलर मिर्च ली है, आधा चम्मच हल्दी पाउडर लिया है, थोड़ा सा हमने धनिया पाउडर लिया है और 1 चम्मच हमने करीब चाट मसाला लिया है। मसाले आप अपनी पसंद के हिसाब से डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा आपकी पसंद है। यदि खट्टा ज़्यादा पसंद है तो अमचूर पाउडर ज़्यादा डाल सकते हैं, अगर तीखा पसंद है तो तीखा मिर्च ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर हमने थोड़ा सा गरम मसाला डाला है, आप भुना हुआ जीरा का पाउडर भी डाल सकते हैं और यदि काली मिर्च पसंद है तो आप यहाँ पर काली मिर्च भी डाल सकते हैं। अब हमने कुछ आलू बॉईल करके रखे हैं तो उनको इस तरह से हम हाथ से मैश कर लेंगे या फिर आप किसनी से भी इसको किस के डाल सकते हैं। तो हम इस तरह से आलूओं को हाथों से मैश कर रहे हैं और स्वाद के हिसाब से इसमें नमक डाल दीजिए। अंदाज से आपको नमक डालना है जितना आपको पसंद हो। अब सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है और ध्यान रखिए आलू के यदि बड़े टुकड़े हैं तो आपको इसी झरिया से उसको मैश कर लेना है। आलूओं को हमको मैश करते हुए मिक्स करना है, अच्छे से दबा दबा के उनको मैश कर लीजिए ताकि sandwich में आलू का कोई बड़ा टुकड़ा मुंह में ना आए। और बड़ा टुकड़ा रहेगा तो वो स्प्रेड भी करते हुए नहीं बनेगा हमको ब्रेड के ऊपर, तो इसीलिए इस तरह से इसको अच्छे से मैश कर लीजिए या फिर पोटैटो मैशर से भी आप मैश कर सकते हैं। यहाँ पर हम थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे, थोड़ा हरा धनिया ज़्यादा ही डालिए ज़्यादा सा हरा धनिया डाल के अब सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हमारा मसाला तैयार है। अब हम sandwich बनाएंगे। तो हमने ये sandwich मेकर लिया है। इसको सबसे पहले हम बटर से ग्रीस कर देंगे। दोनों तरफ हम इसके बटर लगा देंगे, ऊपर और नीचे की जो होती हैं ट्रे टाइप की होती हैं, जिस दोनों हॉट होती हैं, ये दोनों प्लेटें जो हमारी हॉट होंगी, इन दोनों पे हम बटर अच्छे से अप्लाई कर देंगे। ब्रश की सहायता से या हाथों से जैसे भी आपसे बने उसको लगा दीजिए। अब हम इसको प्रीहीट करेंगे। हमने इसको प्रीहीट करने के लिए रख दिया है। तब तक हम ब्रेड में अपना sandwich तैयार करते हैं। तो सबसे पहले हम ब्रेड में एक साइड पे हम बटर लगा लेंगे। जो साइड पे हमको अंदर मसाला भरना है उस साइड पे हम बटर लगाएंगे। बाहर की साइड के लिए बटर हमने sandwich मेकर में लगा दिया है, तो बाहर की तरफ उधर से हमारी sandwich में बटर लग जाएगा। अंदर की साइड हमने ये बटर लगा लिया है। अब इसमें हमने जो हरी चटनी तैयार करी थी उसमें हम 1 चम्मच नींबू का रस मिलाएंगे। तो क्या होगा कि हमारी जो चटनी है उसका कलर बड़ा सुंदर ग्रीन रहा आएगा। आप इसको पीसते समय भी नींबू का रस डाल सकते हैं, या फिर पीसने के बाद में आप अलग से भी 1 चम्मच नींबू का रस इसमें मिला दीजिए। तो ब्रेड के ऊपर हरी चटनी को फैला दीजिए अच्छे से, पूरा अच्छे से चारों तरफ फैलाना है ब्रेड के ऊपर। दोनों ब्रेड पे हम अच्छे से हरी चटनी को अप्लाई कर देंगे। एक बार में हमारी 2 sandwich इसमें बनके तैयार होंगी। तो अच्छे से हमने sandwich पे चटनी फैला दी है। अब इसके ऊपर हमने जो आलू का मसाला तैयार करा है उसको स्प्रेड कर देंगे। थोड़ा-थोड़ा मसाला लेके आप धीरे-धीरे इसको स्प्रेड कर दीजिए अच्छे से। अगर चम्मच से नहीं बनता है तो हाथ से कर लीजिए, जो आपको सुटेबल लगता है वैसे आप इसको स्प्रेड कर सकते हैं। अब यहाँ पर हमने कुछ सब्जियाँ काट के रखी हैं, जैसे हमने टमाटर काटे हैं, प्याज काटी हैं और शिमला मिर्च काटी हैं। तो आप इनको भी डाल दीजिए। अगर यहाँ पे हरी मिर्ची डालना हो तो आप कटी हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा हमने यहाँ पे चाट मसाला डाला है क्योंकि सब्जियाँ फीकी ना लगें। और यहाँ पर आप काली मिर्च भी डाल सकते हैं थोड़ी सी। ये हमने processed cheese को ग्रेट करके इस पर डाल दिया है। आप चीज़ स्लाइस भी डाल सकते हैं, मोज़रेला चीज़ भी डाल सकते हैं। अब दूसरी sandwich को इसके ऊपर हम चिपका देंगे इस तरह से। इस तरह से हमने 2 ब्रेड तैयार कर लिए हैं, 2 sandwich तैयार कर ली हैं और हमारा sandwich मेकर भी प्री हीट हो चुका है। तो अब हम इसमें sandwich बनने के लिए रख देंगे।
जब sandwich बन जाएंगी तो ये जो रेड बटन ऊपर चल रहा है वो अपने आप बंद हो जाएगा और हमारी sandwich बनके तैयार हो जाएंगी। अब हमारी sandwich बनके तैयार हो गई हैं। इसको हम खोलेंगे। ये देखिए हमारी sandwich बनके एकदम तैयार हो गई हैं। आपके पास यदि sandwich मेकर जो गैस पे बनाते हैं वो वाला है तो उससे बहुत अच्छी ये sandwich बनती हैं, और नहीं है तो फिर इस टाइप से भी आज आप इसको sandwich को बना सकते हैं। अब अभी हमारी ख़त्म नहीं हुआ है, अभी हम इसके ऊपर और कुछ भी लगाएंगे। हम ये लगा रहे हैं टोमेटो सॉस। टोमेटो सॉस को हमने सबसे ऊपर वाली लेयर पे हमने टोमेटो सॉस लगा दिया है। थोड़ा सा इस ग्रीन चटनी को भी लगा देंगे। तो बन गई हमारी मुंबईया स्टाइल की sandwich. अब इसके ऊपर आप जो ये 0 नंबर के नायलॉन सेव आते हैं इनको डाल दीजिए। तो अच्छी चटपटी तीखी बहुत ही मस्त ये sandwich बनके हमारी तैयार हुई है। एकदम क्रिस्प बनती है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो इस तरह से बनाइए और खाइए। यदि आपको चीज़ इसमें ज़्यादा पसंद है तो भर भर के चीज़ डालिए इसमें। पनीर पसंद है तो पनीर भी डाल सकते हैं। तो आशा करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा, और वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। और अभी तक यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़, अगर आपका सब्सक्राइब का बटन रेड दिख रहा है तो प्लीज़ उसको टच कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें। और बेल आइकन को प्रेस करने के बाद में ऑल पे क्लिक करना ना भूलें, तो आपको मेरे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। तो चलिए चलते हैं, अगले बार फिर मिलते हैं इसी तरह किसी नए वीडियो के साथ में। और एक बार इस sandwich को बनाकर ज़रूर देखिए और खाकर देखिए, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही बढ़िया ये sandwich बनते हैं। Okay, thank you, bye.